जय भीम, नमो बुद्धाय। साथियों, मैं एक बात सोच रहा था कि क्या ऐसा संभव है कि एक परिवार जिसमें बहुत सारे लोग हों, जिनके पास बहुत सारी संपत्ति हो, हीरे हों, जवाहरात हों, गहने हों, रुपए पैसे हों, और वो सब लेकर जो है वो अपने घर में अपने पूरे परिवार साथ बैठे हों और कोई एक व्यक्ति उनके बीच में आए और ना उसके पास तोप हो, ना बंदूक हो, ना चाकू, ना छुरा, ना तलवार, ना भाला, कोई भी हथियार ना हो, और वह उन लोगों से उनकी संपत्ति को लूट कर ले जाए। क्या यह संभव है? क्या दुनिया का कोई भी आदमी इस बात पर विचार कर सकता है? मैं तो सोचता हूं कि दुनिया का कोई भी आदमी इस बात को सुनते ही सिरे से नकार देगा, खारिज कर देगा, विचार तक नहीं करेगा, संभव ही नहीं है। लेकिन भारत में संभव है। परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर कहा करते थे, जब भारत में अछूतों की गुलामी की बात चल रही थी और जब बात चल रही थी भारत को आज़ाद कराने की, और जब विदेश में लाला लाजपत राय बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर से संपर्क करते हैं और उनसे कहते हैं कि अम्बेडकर, कि तुम भारत की आज़ादी के आंदोलन में भाग क्यों नहीं लेते हो, हमारी पार्टी में शामिल हो जाओ और भारत की आज़ादी के लिए अमेरिका में आंदोलन करो। तो बाबा साहेब उनसे कहते हैं कि आप तो भारत की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन मैं भारत में उन लोगों की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा हूँ जो गुलामों के गुलाम हैं। और बाबा साहेब इस गुलामी को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि भारत के अंदर पाई जाने वाली गुलामी सबसे खतरनाक गुलामी है, दुनिया की सबसे खतरनाक गुलामी। दुनिया में गुलामों को गुलाम बनाए रखने के लिए बड़ी-बड़ी दीवारें खड़ी की जाती हैं, तोप, बंदूक, गोला बारूद का इस्तेमाल किया जाता है, जंजीरों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन भारत के गुलामों को गुलाम बनाए रखने के लिए ना तो तलवार भाले की जरूरत पड़ती है, ना जंजीरों की जरूरत पड़ती है, ना बड़ी-बड़ी दीवारें खड़ी करने की जरूरत पड़ती है। तो ऐसी ही गुलामी जो भारत में पाई जाती है, तो जो मैं बात कह रहा था कि क्या एक परिवार जब बहुत सारे सदस्यों के साथ में अपनी धन संपदा के साथ बैठा हो, बहुत सारे रुपए हों, हीरे जवाहरात हों, तो क्या कोई व्यक्ति वहां पर आकर दुबला पतला सा कमजोर व्यक्ति जिसके हाथ में कोई चाकू नहीं, कोई छुरा नहीं, कोई तलवार नहीं, भाला नहीं, कोई बंदूक नहीं, क्या उनको लूट कर लेके जा सकता है? अब मैं इस बात का जवाब देता हूं और कहता हूं कि हाँ, बिल्कुल लूट कर लेके जा सकता है। और बाबा साहेब ने जो बात उस समय कही थी गुलामी के बारे में, वो यहाँ बिल्कुल सही साबित होती है। जी हाँ साथियों, अभी कल ही दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी जेल से छूटकर आते हैं और सबसे पहले हनुमान मंदिर जाते हैं और उसके बाद जनसभा को संबोधित करते हुए उन्हें बाबा साहेब की बड़ी-बड़ी तस्वीरों के साथ में देखा जाता है।
तो साथियों, एक तो दिल्ली में सरकार बनाना और वो भी भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक को छुए बगैर, केवल कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी के वोट के दम पर आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है। यानी कि सीधा सीधा मतलब इसका यही है कि S C S T OBC के वोट से अरविंद केजरीवाल जी सरकार बनाते हैं और सरकार बनाते हैं। और मूल मंत्र क्या होता है कि हर एक ऑफिस में परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की और भगत सिंह की तस्वीर लगेगी और दोनों ही महापुरुषों की जो विचारधारा है उसके विरुद्ध जाकर अरविंद केजरीवाल जी की हिम्मत होती है कि वो काम, कि उनकी विचारधारा के विरोध में जाकर वो काम करते हैं। जहां पर परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर 13 अक्टूबर सन 1935 को येवला की धरती से घोषणा करते हैं कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, यह मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन मैं हिंदू धर्म में मरूंगा नहीं। और 14 अक्टूबर सन उन्नीस सौ छप्पन को बौद्ध धर्म ग्रहण करके उस अपने वचन को पूरा करते हैं। और भगत सिंह मैं नास्तिक क्यों हूँ ये किताब लिखकर भारत के लोगों को आगाह करते हैं उस गुलामी के बारे में, उस मानसिक गुलामी के बारे में, उस धार्मिक गुलामी के बारे में कि जितना जल्दी हो सके इस गुलामी से बाहर आ जाओ। ये ईश्वर, ये देवी देवता आपका कोई भला करने वाला नहीं है। इसीलिए मैं अपना भला स्वयं करने के लिए, अपने देश के लोगों का भला करने के लिए आज इस फांसी के फंदे पर चढ़ रहा हूँ। लेकिन भारत के लोग कहाँ सुनने वाले हैं, कहाँ मानने वाले हैं। मैंने इसीलिए कहा, एक दुबला पतला सा आदमी, ना उसके पास कोई बंदूक है, ना भाला है, ना छुरी है, ना चाकू है, कुछ नहीं है, और कपड़े भी बड़े साधारण पहनकर उस भीड़ में घुस जाता है, उस भीड़ के वोट को लूटने के लिए। और केवल उसके पास उस भीड़ को लूटने के लिए बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की तस्वीर ही काफ़ी है। क्योंकि ये जो भीड़ है ये बाबा साहेब के नाम की दीवानी है, बाबा साहेब के काम की दीवानी नहीं है। क्योंकि अगर इस भीड़ को ये मालूम होता कि बाबा साहेब का विचार क्या है, बाबा साहेब ने इस समाज की भलाई के लिए, इसके कल्याण के लिए क्या संदेश दिया है, कि बाबा साहेब ने इसकी भलाई के लिए हिंदू धर्म को छोड़ने की बात कही है, बाबा साहेब ने इस समाज की भलाई के लिए बौद्ध धर्म को ग्रहण करने की बात कही है, अगर ये समाज यह जानता, ये S C S T O B C वर्ग यह बात जानता, तो मैं ये समझता हूं कि केजरीवाल की इस भीड़ में घुसकर बाबा साहेब की तस्वीर को ले जाकर यह कहने की बिल्कुल हिम्मत ना होती कि जब मैं जेल में था तो मेरे ऊपर ऊपर वाले की कृपा थी, और फिर जेल से बाहर आते ही सीधे हनुमान मंदिर जाने की कभी भी चेष्टा नहीं करते। क्योंकि यह एक राजनीतिक व्यक्ति है, यह राजनीति की जो समीकरण है उनको समझता है, ये जानता है कि ये एस सी एस टी समुदाय, ओबीसी समुदाय बाबा साहेब को मानता जरूर है, उनकी पूजा करता है, लेकिन ये धार्मिक गुलाम भी है। इसके दिमाग में अभी भी वो देवी देवता और ईश्वर वास करते हैं, इसलिए इसको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। बाबा साहेब की तस्वीर दिखाओ, बस इनका वोट लूट लो।
तो साथियों, इसीलिए मैंने कहा था कि पूरा परिवार, पूरा समाज, पूरा समुदाय अपने वोट बैंक रूपी संपदा को लेकर, धन दौलत को लेकर बैठा हुआ है और उसको कभी अरविंद केजरीवाल लूटता है, कभी मोदी जी लूटते हैं और कभी कोई लूट के ले आता है। लेकिन ये अपने लिए उस धन संपदा का कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाता है और इसके लिए सबसे बड़े जिम्मेदार हैं बहुजन नेता। जी हाँ साथियों, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। जो बहुजन नेता जिन्हें आप जानते हो, मैं नाम लेने का यहाँ पर जो है बिल्कुल भी प्रयास नहीं करूँगा, नाम लेने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। ये बहुजन नेता क्यों जिम्मेदार हैं? क्योंकि इन्हीं बहुजन नेताओं के ऊपर यह जिम्मेदारी बाबा साहेब ने डाली थी कि ये अपने समाज में जाकर इस समाज को आगाह करेंगे, इस समाज को समझाने का काम करेंगे कि जितना जल्दी हो सके ये हिंदू धर्म को छोड़ दे, जितना जल्दी हो सके ये बौद्ध धर्म को अपना ले। लेकिन इन नेताओं का मतलब केवल और केवल किसी भी तरीके से एमएलए और एमपी बनने तक सीमित है। इनका मतलब केवल और केवल किसी भी प्रकार से इस समाज का वोट आए, वो वोट चाहे जो हमारा समाज खुद अभी मंदिरों में, देवी देवताओं में, ईश्वरों में उलझा हुआ है, कर्म कांडों में उलझा हुआ है, उनके लिए उनके भीतर जाकर उनके मंदिरों में जाएगा, उनके कर्म कांडों में शामिल होगा, वो जो हवन यज्ञ कर रहे हैं उसमें भी शामिल होगा। उनको कभी ये बताने का कार्य नहीं करेगा कि तुम ये हवन यज्ञ मत करो, तुम ये कर्म कांड मत करो, तुम मंदिरों में मत जाओ, तुम ये देवी देवताओं की पूजा मत करो, तुम जो है बाबा साहेब के बताए हुए मार्ग पर चलो, तुम बौद्ध बन जाओ। ये कभी भी कोई भी नेता नहीं समझाने का काम करेगा। उदाहरण के लिए बहुजन समाज विभिन्न प्रकार के मत और संप्रदायों में बटा हुआ है। स्वयं बहुजन समाज, ये S C S T O B C समाज, जैसे कि रविदास संप्रदाय यानी कि रविदास जी को मानने वाले लोग, कबीर संप्रदाय यानी कबीर पंथी या कबीर साहब को मानने वाले लोग, सिख समुदाय यानी कि गुरु नानक को मानने वाले लोग, इसी प्रकार से और भी तमाम तरह के मत और संप्रदाय बने हुए हैं और बीच-बीच में कुछ नए-नए गुरु भी निकलकर इनके बीच में आते हैं। जैसे कि अभी आपने जो हाथरस में जो घटना देखी थी, जहां पर आपने देखा कि साकार विश्व भैरवी नाम का जो एक नया गुरु पैदा हुआ, जिसने लाखों की संख्या में इस समाज के लोगों को मूर्ख बना रखा है, बेवकूफ़ बना रखा है। तो इस प्रकार से जो है ये जो समाज है, ये समाज जो है इतना बटा हुआ है, पहले तो जातियों में बटा हुआ है, उसके बाद इन मत और संप्रदायों में बटा हुआ है, विभिन्न विचारों में बटा हुआ है। अब इन मत और संप्रदायों से बाहर निकालने की जिम्मेदारी, जातियों को तोड़कर जातियों को इकट्ठा करके उनका एक वर्ग बनाने की जिम्मेदारी ये बहुजन नेताओं के ऊपर है। लेकिन क्या आपने कभी किसी बहुजन नेता को इस दिशा में काम करते हुए देखा है? क्या आपने देखा है कि कोई बहुजन नेता अगर रविदास समाज के भीतर गया हो तो उनको जाकर ये बताया हो कि भाई बाबा साहेब ने हमें ये संदेश दिया है कि हमें बौद्ध धर्म अपनाना है और हम बौद्ध धर्म की दिशा में चलें, कभी भी नहीं देखा होगा। कभी कबीर पंथियों के बीच में गया हो, कभी सिखों के बीच में गया हो, कभी इस्लाम मानने वाले लोगों के बीच में गया हो, कभी भी उन्हें परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के जो असली उन्होंने लक्ष्य निर्धारित किया था उसके लिए काम करते हुए आपने नहीं देखा होगा। इसीलिए आज केजरीवाल जैसे व्यक्ति की, बिल्कुल दुबला पतला व्यक्ति है, बिना हथियार के, बिना तोप गोले के, बिना चाकू छुरे के, वो इस समाज के वोट पर दिन दहाड़े डाका डालता है और ये समाज खुशी खुशी उसे अपना वोट देकर उसे राजा बना देता है। तो साथियों, ऐसा संभव है और ऐसा आगे भी संभव होता रहेगा जब तक कि S C, S T, O B C ये वर्ग जब तक कि परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की बात को सही मायनों में समझने का काम नहीं करेगा। तो साथियों, इसी साथ इस वीडियो को ख़त्म करता हूं, लेकिन आपसे एक अनुरोध करता हूं कि जल्दी से अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे मिलियंस में यहाँ पर जो सब्सक्राइबर चाहिए ताकि मैं अपनी बात बहुत बड़े वर्ग तक पहुँचा सकूँ, फैला सकूँ। अगर आपको लगता है कि जो मैं बात कह रहा हूँ वो बात बिल्कुल ठीक है और उस बात को लोगों तक पहुँचना ही चाहिए, और यही बात एकमात्र हमारे पास ऐसा साधन है जिससे कि लोग जागरूक हो सकते हैं और लोग इकट्ठा हो सकते हैं। तो साथियों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट करके मुझे बताएं कि क्या वास्तव में केजरीवाल जी आपके वोट बैंक पर बिना चाकू छुरे के, बिना तोप गोले के, बिना बंदूक के, बिना किसी हथियार के दिन दहाड़े डाका डाल रहे हैं? क्या ऐसा करने के लिए वे आपको मजबूर कर रहे हैं या आप खुशी-खुशी उन्हें अपना वोट दे रहे हैं? अगर आप खुशी-खुशी उनको वोट दे रहे हैं तो उसका कारण क्या है? क्या जो कारण मैंने डिस्कस किया है इस वीडियो में, क्या वह उचित कारण है? अगर आपको लगता है उचित कारण है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और इस वीडियो को कम से कम 100 ग्रुपों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय भीम, नमो साथियों।